नमस्कार, इस समय इंटरनेट पे सबसे ज्यादा समस्याएं चल रही है एसएमएस को लेकर। यदि आप अपने फोन के एसएमएस बॉक्स को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से भी मैसेजेस देखने को मिल रहे होंगे, someone has access to your screen. अब इसका मतलब क्या हमारे फोन के स्क्रीन को कोई और देख रहा है? हमारे मैसेजेस जो भी इनकमिंग मैसेज, आउटगोइंग मैसेज या कोई ओटीपी है, इसके मैसेजेस को कोई और कोई देख तो नहीं रहा? यदि आपको ये डर है तो आज के इस वीडियो में हम ये बताने वाले हैं कि इससे आपको क्या खतरा हो रहा है या क्या नहीं हो रहा है, इसे हम किस प्रकार से बंद कर सकते हैं और ये क्यों आ रहा है, इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, ये जो मैसेज आपको देखने को मिल रहा है ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तो यहां पर है कि आपके फोन में जो भी समस्याएं देखने को मिल रही है ये एक बग नहीं है। ये क्या है, गूगल अपने एसएमएस फीचर्स को अपडेट कर रहा है। बीटा वर्जन में अभी लॉन्च किया है और आपको अभी अपडेट कर रहा है, इस एप्लीकेशन में कुछ और बदलाव कर रहा है आपकी सिक्योरिटी को लेकर। अब ये सिक्योरिटी किस प्रकार से है, क्या है, एक बार पहले वो समझ लीजिए, फिर इसे कैसे बंद करना है ये भी हम आपको बताएंगे। मान लीजिए आप अपने मैसेजेस बॉक्स को ओपन करेंगे तो आप उसमें ना तो कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, ना तो कोई स्क्रीन शेयरिंग कर सकते हैं, ना किसी को स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं। ये ऐसा इसलिए बना रहा है ताकि आप सिक्योर हो सको। इस बदलाव के कारण ये आपको बग दिखाई दे रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझिएगा, यदि आप कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म देखेंगे, अमेजॉन ले लीजिए, डिज्नी ले लीजिए, एग्जाम्पल के लिए मैंने दो ऐसे ओटीटी प्लेटफॉर्म ले लिए जो पॉपुलर है। अब मैं मान लेता हूं अमेजॉन पे कोई भी वीडियोस देखता हूं, कोई भी मूवी देखता हूं, तो उस दौरान आप कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएंगे, ना स्क्रीन शॉट कर पाएंगे, ना स्क्रीन शेयरिंग कर पाएंगे। ये अमेजॉन ओटीटी प्लेटफॉर्म ने आपके स्क्रीन शेयरिंग को, स्क्रीन शॉट को और स्क्रीन रिकॉर्डिंग को बंद कर रखा है, ब्लॉक कर रखा है। उसी प्रकार से गूगल अपने मैसेजेस सिक्योरिटी को इस प्रकार से बंद कर रहा है। आप न उसको स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ना ही आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं, ना ही आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसलिए आपको बग प्रॉब्लम मिल रही है क्योंकि ये बदलाव किया जा रहा है। अब समस्या यह है कि इसे बंद कैसे करना है। तो सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, गूगल मैसेज टाइप कीजिए। सर्च करने के बाद आपको यहां पे क्या करना है, इस पे टैप करना है। जैसे टैप करेंगे आपको नीचे जाना है और यहां पे आपको दिखेगा यू आर बीटा टेस्टर, मतलब आप बीटा टेस्टर को डाउनलोड कर रखे हैं। आपको यहाँ पे लीव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लीव कर देंगे आप बीटा वर्जन से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। बाहर आने के बाद यहाँ पे रीज्वाइन आ जाएगा, मतलब आप ज्वाइन नहीं हैं। आपको क्या कर देना है, यहां से सीधे बैक कर लेना है, अपने फोन को सीधे आपको रीस्टार्ट कर देना है। क्या करना है भाई, फोन को रीस्टार्ट कर देना है। जैसे अपने फोन को आप रीस्टार्ट करेंगे, आप उसके बाद अपने मैसेजेस बॉक्स को चेक करेंगे तो कुछ हद तक आपकी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन फिर भी कभी-कभी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। सबसे पहले आपको एसएमएस के एप्लीकेशन के ऐप इन्फो पे जाना है। जैसे ये मेरा एसएमएस है, इस एसएमएस के मैं ऐप इन्फो पे चले जाता हूँ। जाने के बाद आपको यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन जो दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है मुझे लॉक स्क्रीन पे भी मिल रहा है, बैनर पे भी मिल रहा है और बबल पे भी मिल रहा है। अगर आपने ये डॉट वाला जो ऑन कर रखा है, इस डॉट को ऑफ करके रखना है। ये डॉट वाला जो है मैं डू नॉट शो कर देता हूं इस तरह से, और मैं बबल को ऑफ कर देता हूं। तो अगर आप ये दोनों चीजें कर देते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। इतना करके आप छोड़ दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। आपके फोन के मैसेजेस बॉक्स की सिक्योरिटी को और बढ़ाया जा रहा है, बदला जा रहा है, इसकी वजह से ये समस्या आपको देखने को मिल सकती है। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कुछ ऐसे ही और इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।